भोपाल में दीपावली से पहले ही गुलाबी ठंड का एहसास होने लगा है। सोमवार सुबह से राजधानी के अधिकांश हिस्सों में कोहरा छाया रहा, जिसके बाद हल्की धूप निकली। हालांकि रात के तापमान में भारी गिरावट हुई और भोपाल का रात का तापमान 21.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में राजधानी और आसपास के जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना जताई है। प्रदेश में दो नए सिस्टम एक्टिव हो गए हैं, जिसके चलते हाल ही में हल्की बारिश देखने को मिली है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर Divya के अनुसार शनिवार को बैतूल में सबसे अधिक 87.6 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई, जबकि छिंदवाड़ा में 47 मिलीमीटर बारिश हुई। नीमच जिले में भी 87.6 मिलीमीटर बारिश हुई। प्रदेश में पचमढ़ी में न्यूनतम तापमान 18.6 डिग्री सेल्सियस रहा।
दिव्या सुरेंद्र, वैज्ञानिक डी मौसम केंद्र भोपाल। प्रदेश की मौसम के बारे में देखा गया तो पिछले 24 घंटों में मध्य प्रदेश के काफ़ी जगहों में बारिश और थंडरस्टॉर्म दर्ज किया है। वेस्ट MP में देखा गया तो फेयरली वाइड स्प्रेड बारिश हुआ है। 26 डिस्ट्रिक्ट से थंडरस्टॉर्म रिपोर्ट हुआ। सबसे ज़्यादा बारिश बैतूल में हुआ, 87.6 मिलीमीटर हेवी रेनफॉल है। 4 स्टेशन से हेवी रेनफॉल रिपोर्ट हुआ है। और ईस्ट MP में भी आइसोलेटेड बारिश हुआ। थंडरस्टॉर्म रिपोर्ट 13 डिस्ट्रिक्ट से है। सबसे ज़्यादा बारिश छिंदवाड़ा में हुआ, 47 मिलीमीटर। और प्रदेश में अधिकतम तापमान देखा गया तो वेस्ट MP में बड़वानी में 34.3 डिग्री दर्ज किया और ईस्ट MP में मंडला में 34.5 डिग्री दर्ज किया है। अभी के सिस्टम के बारे में देखा गया तो मानसून का विड्रॉवल लाइन सेम पोजीशन में ही चल रहे है। कल हमने जो किया वही पोजीशन में है। और कल जो <clears throat> well marked low pressure था अरेबियन सी में, वो अभी डिप्रेशन के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया और वो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में उसका मूवमेंट चल रही है। तो इस स्थितियों के अनुसार देखा गया तो आने वाले दिनों के लिए हमने फोरकास्ट और चेतावनी इश्यू किया है। अभी देखा गया तो साउथ डिस्ट्रिक्ट्स में अभी भी थंडरस्टॉर्म के साथ साथ बारिश का चांसेस है MP में। और <clears throat> आज के लिए देखा गया तो मोस्टली सारे डिस्ट्रिक्ट्स में, अभी सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स में थंडरस्टॉर्म के साथ साथ लाइट टू मॉडरेट बारिश का चांसेस है। और ये स्थिति कल भी कंटिन्यू रहेगा। कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में थंडरस्टॉर्म जैसे साउथ वेस्ट में रतलाम, उज्जैन, इंदौर, खरगोन, सीहोर डिस्ट्रिक्ट्स में थंडरस्टॉर्म के साथ साथ मॉडरेट बारिश का चांसेस है। और ईस्ट MP में भी नरसिंहपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, अनूपपुर रीजन में भी थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी चलते रहेंगे।
मौसम विभाग ने इंदौर, धार, देवास और अलीराजपुर में देर रात बारिश की संभावना जताई है। बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन और झाबुआ जैसे जिलों में भी हल्की आंधी के साथ बिजली गिरने की संभावना है। मानसून की विदाई के बाद वातावरण से नमी कम होगी, जिससे रात के तापमान में और गिरावट आएगी। इसके बाद सर्दी का एहसास बढ़ने की संभावना है।